Hello Everyone, कैसे हो आप सभी। मैं आपकी दोस्त और होम शेफ खुशबू कनौजिया तहे दिल से अपने चैनल GharkaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ दाल कद्दू की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही डिलीशियस और लाजवाब है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की नई रेसिपी। दोस्तों, इसके लिए हम 150 ग्राम कद्दू लेंगे, उसे बड़े-बड़े साइज क्यूब्स में कट कर लेंगे और हम आधा कप चना का दाल लेंगे और 2 कप पानी लेंगे। इसे कुक करने के लिए एक कुकर लेंगे। कुकर में हम 2 ग्लास पानी ऐड करेंगे। पानी में उबाल आने के लिए कुकर को ढक देंगे। जब पानी पूरी तरह से उबल जाए तब हम इसमें चना का दाल ऐड कर देंगे। अब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, वो है काली मिर्च, जो आपके दाल को पूरी तरह से लाजवाब बना देगा। अब दाल को जल्दी पकाने के लिए इसमें ऑयल ऐड करेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर उसे हम 2-3 सीटी के लिए कुक करेंगे या फिर 80% तक हम अपने दाल को कुक करेंगे। जब तक हमारी दाल कुक होती है तब तक हम कद्दू को भी कुक कर लेते हैं। इसके लिए एक पैन लेंगे। पैन जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल भी जब गर्म हो जाए तब हम इसमें कद्दू ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें नमक ऐड करेंगे और थोड़ी सी हल्दी। 1-2 मिनट कुक करेंगे, फिर इसे हम ढक देंगे। ढक कर 1-2 मिनट कुक करेंगे या फिर 80% इसे भी कुक करेंगे। अब हम इसमें ब्लैक पेपर ऐड करेंगे यानी काली मिर्च और 1-2 मिनट सौते करेंगे, फिर इसे ढक कर पकाएंगे।
एक दो मिनट के बाद हम इसे फिर चेक करेंगे। हमारी कद्दू रेडी है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे। अब हम दाल को चेक करते हैं कि दाल हमारी कुक हुई है कि नहीं। इसके लिए दाल को कलछी पे निकालेंगे और उसे हाथ से दबाएंगे। अगर दाल थोड़ा सा थोड़ा सा हाथ पे आ गया तो हमारी दाल 80% रेडी है। अब हम इसमें कद्दू को ऐड कर देंगे। दोस्तों, इसी तरह की नए डिशेस आप अपने घर पे बनाना चाहते हैं, अपनी फैमिली को खुश करना चाहते हैं, वो भी कम बजट में, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी वीडियो की पहली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। अब हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। ये गरम मसाला घर का बना हुआ है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। अब हम एक सीटी तक इसे कुक करेंगे। एक सीटी हो गया है। अब हम इसे चेक करेंगे कि हमारी दाल कुक हो गई है कि नहीं। दाल अच्छी तरह से कुक भी हो गया है और उससे एक अच्छी खुशबू भी आ रही है, क्योंकि GharkaZaikaWithKhushbu में जो दिखता है वही पकता है। अब मैं इसे तड़का लगाऊंगी। इसके लिए एक कलछी में थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। घी जब पूरी तरह से गर्म हो जाए तब हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। जीरा से जब भीनी भीनी खुशबू आने लगे तब हम इसमें सूखी लाल मिर्च और तेज़ पत्ता ऐड करेंगे। इसे एक दो मिनट कुक करेंगे और दाल में ऐड कर देंगे। दाल को एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आपको दाल वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ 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 इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है, कुछ सजेशन देना हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं और अच्छा कर सकूं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा ताकि मेरी वीडियो की पहली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Kanoujia khushbu 122।
ये एक कंप्लीट थाली है। इसमें आलू शिमला मिर्च की सूखी सब्जी है, ओल की अचार है जिसका लिंक मैं आई बटन पर डाल दूँगी। तो मैं जाते जाते आपसे एक सवाल करती हूँ, इंडियन क्यूजीन में कलर किस इंग्रेडिएंट से आता है? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।